Hello friend, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो पे यूडेमी का टॉप 15 डिमांडेड प्रीमियम कोर्स आपको फ्रीली प्रोवाइड करेंगे। जिन कोर्स को आपने कमेंट का थ्रू डिमांड किया था वो कोर्स तो हम प्रोवाइड करेंगे ही करेंगे, उसके साथ और भी डिमांडेड पॉपुलर कोर्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा फ्रीली, जिसके लिए आपको एक रुपये भी नहीं लगेगा। आप इन सारा कोर्स में फ्रीली एनरोल कर सकते हो, जिसके लिए आपको एक रुपये भी पे नहीं करना पड़ेगा किसी को। उसके इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आपको लाइफ में जब टाइम मिलेगा तब कोर्स कंप्लीट करके यूडेमी की तरफ से सर्टिफिकेट भी अर्न कर सकते हो। मतलब आपको फुल टाइम एक्सेसमेंट भी मिलेगा सारा कोर्स का। तो चलिए देखते हैं, पहले जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है जावास्क्रिप्ट के बारे में। आपने कमेंट किया था जावास्क्रिप्ट के ऊपर कोई कोर्स ले आने के लिए, तो आप उन्हें जावास्क्रिप्ट में इंटरेस्टेड है इसलिए ही बोला है शायद। तो जावास्क्रिप्ट के बारे में बिल्कुल बिगिनर लेवल से सीखना है आपको, वही वो भी हैंड ऑन प्रोजेक्ट के साथ, कैसे आप जावास्क्रिप्ट को प्रोजेक्ट बिल्ड में इस्तेमाल कर सकते हो एज ए वेब डेवलपर, उसके बारे में सीखना है तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। सिर्फ ये नहीं, ये कोर्स का एक खासियत है, आपको इस कोर्स में जो लेटेस्ट जावास्क्रिप्ट का ई एस सिक्स फीचर्स होता है उसके बारे में भी सिखाया जाएगा। एंड कोर्स का रेटिंग भी सही है, 4.0 रेटिंग है out of 5 and already 15,592 students course में एनरोल कर चुके हैं। आप भी जावास्क्रिप्ट के बारे में इंटरेस्टेड है एंड जावास्क्रिप्ट के बारे में सीखना चाहते हो और इन फ्यूचर आप वेब डेवलपर बनना चाहते हो, आपको तब भी इस कोर्स में एनरोल करना चाहिए, क्योंकि जो वेब डेवलपर का जो, जो मेन जो लॉजिकल पार्ट होता है वो जावास्क्रिप्ट के थ्रू ही लिखा जाता है। तो आपको जावास्क्रिप्ट के बारे में सीखना है तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है पाइथन के बारे में। आपने कमेंट के थ्रू पाइथन के ऊपर भी कोर्स लेने के लिए डिमांड किया था, तो इस कोर्स में आपको पाइथन के बारे में सिखाया नहीं जाएगा। पाइथन कैसे इंस्टॉल करते हैं एंड कैसे वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, वो भी अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम में, जैसे Windows, Linux and and Mac OS में कैसे, कैसे आप पाइथन को इंस्टॉल करोगे एंड उसका वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करोगे, उसके बारे में सिखाया जाएगा। इन कोर्स का नहीं, सारा कोर्स का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाके आप डायरेक्टली सारा कोर्स में फ्री एनरोल कर, कर पाओगे। लेकिन जल्दी जल्दी कर लेना, क्योंकि लिंक बहुत कम टाइम के लिए खुला है, तो जब आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा तब भी सारा कोर्स में एनरोल कर लेना। इसलिए हम बोलते हैं चैनल को जब सब्सक्राइब करो तो बेल आइकन पे भी क्लिक कर दो, क्योंकि हम वीडियो अपलोड करने के साथ साथ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है Python programming with machine learning. आपको पाइथन प्रोग्रामिंग सीखना है तब भी आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो, क्योंकि आपको इस कोर्स में one hour forty two minute Python का जो बेसिक होता है उसके बारे में पहले सिखाया जाएगा। तो आपको डरने का जरूरत नहीं है, क्योंकि मशीन लर्निंग देख के आप डर सकते हो, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको पाइथन नहीं आता है तब भी आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। और आप सिर्फ पाइथन प्रोग्रामिंग में इंटरेस्टेड है आप तब भी इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में बेसिक लेवल पे आपको सिखाया जाएगा इस कोर्स में। One hour forty two minute का आपको पाइथन का जो बेसिक कोर्स होता है उसके बारे में सिखाया जाएगा। उसके बाद आपको मशीन लर्निंग स्टार्ट होगा। तो आप मशीन लर्निंग में इंटरेस्टेड हो, वो भी पाइथन प्रोग्रामिंग के साथ, वो भी पाइथन प्रोग्रामिंग के साथ, तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको पाइथन प्रोग्रामिंग का बेसिक कराया जाएगा, उसके बाद मशीन लर्निंग में एंटर किया जाएगा, तो आप इस कोर्स में भी एनरोल कर सकते हो इंटरेस्टेड हो तो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है पाइथन का प्रैक्टिस टेस्ट के बारे में। आपने पाइथन का बारे में बेसिक थोड़ा बहुत पढ़ लिया, उसके बाद आपका कॉन्सेप्ट कितना क्लियर हुआ है वो चेक करने के लिए इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। इस कोर्स के अंदर आपको सिक्स प्रैक्टिस टेस्ट मिलेगा एंड आपको एक्सप्लेनेशन भी दिया जाएगा सारा प्रैक्टिस क्वेश्चन का, तो आपको पास एक्सप्लेन भी रहेगा इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा, तो आप प्रैक्टिस टेस्ट भी दे सकते हो। प्रैक्टिस टेस्ट देने के लिए भी इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो एंड इस प्रैक्टिस टेस्ट देने के बाद यूडेमी की तरफ से आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, जिस सर्टिफिकेट को आप अपना जॉब इंटरव्यू में शो कर सकते हो एंड जॉब इंटरव्यू को पता चलेगा कि आप पाइथन का जो टेस्ट होता है वो दे चुके हो एंड आपको ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसके बेसिक से आपको पता चलेगा कि पाइथन प्रोग्रामिंग में आपका कितना ग्रिप है एंड जो जॉब इंटरव्यूअर है उसको भी पता चलेगा जो आपका नॉलेज है पाइथन में, तो आपको जॉब मिलने में बहुत आसान होगा। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है एडवांस पाइथन के बारे में। आपने तो पाइथन का बेसिक सीख लिया, वो भी मशीन लर्निंग के साथ, तो उसके बाद आप पाइथन में और भी इंटरेस्टेड हो एंड पाइथन को और भी एक्सप्लोर करना चाहते हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स में पाइथन का जो बेसिक जो कॉन्सेप्ट होता है वो आना चाहिए, तो उसके बाद आप एडवांस में एंटर किया जाएगा इस कोर्स के अंदर। आपको एडवांस पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में सीखना है तो आप इस कोर्स में भी एनरोल कर सकते हो। इस कोर्स का कूपन कोड है ए यू जी ड्रॉप थ्री। इस कूपन कोड को अप्लाई करके और डिस्क्रिप्शन में दिया है लिंक में क्लिक करके आप इस इन सारे कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो डाटा स्ट्रक्चर के बारे में। आपको तो पता ही है अभी करंट सिनेरियो में आप जब जॉब इंटरव्यू देने जाते हो आपको पूछता है आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, आप बोल सकते हो डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम। तो इंटरव्यूअर बहुत खुश होता है क्योंकि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का जो बैकबोन मेन जो हार्ट होता है वो डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम होता है। तो आपको डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम को आपको आएगा तो आपको ज़्यादा पैकेज मिलने का संभावना है। तो आपको डाटा स्ट्रक्चर के बारे में सीखना है वो भी पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के यूज करके, तो तब आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के पिछले जो वीडियो है, पिछले जो कोर्स है हमको बोल दिया है पाइथन प्रोग्रामिंग का बेसिक कोर्स प्रोवाइड किया है, उसके बाद आपको एडवांस कोर्स प्रोवाइड किया है, उसके बाद मशीन लर्निंग भी प्रोवाइड किया है। तो आपको सारा कॉन्सेप्ट पाइथन के ऊपर क्लियर हो चुका है। तो आप अब डाटा स्ट्रक्चर के बारे में एक्सप्लोर करना चाहते हो वो भी पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज करके, तो आप अब इस कोर्स में भी एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है जीयूआई के बारे में। आप ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के बारे में सीखना चाहते हो, कैसे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस क्रिएट करते हैं एंड काम करते हैं उसके बारे में सीखना है तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स में पाइथन फ्लास्क को यूज करके and H T M L, C S S and JavaScript को यूज करके आपको ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के बारे में सिखाया जाएगा। तो आप ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में इंटरेस्टेड हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। सिर्फ थर्टी मिनट के अंदर आपको ग्राफिकल यूजर जो इंटरफेस का जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है आपको क्लियर हो जाएगा। तो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कैसे काम करता है उसके बारे में सीखने के लिए आप इस कोर्स में भी एनरोल कर सकते हो।
उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट के बारे में। आपको एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट के बारे में सीखना है वो भी कॉटलिन को यूज करके, तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स के अंदर कॉटलिन जावा जावा तो आपको आना ही चाहिए, क्योंकि एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट में आपको जावा का जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है वो यूज करा जाता है। तो जावा के साथ कॉटलिन भी आपको सिखाया जाएगा इस कोर्स के अंदर। तो बेसिक आपको जावा जावा का बेसिक आएगा, कॉटलिन का बेसिक आएगा, तो इस कोर्स में आपको मक्खन के साथ आप सीख सकते हो। लेकिन नहीं आएगा तभी कोई दिक्कत नहीं, आपको बिल्कुल बिगिनर लेवल से जावा एंड कॉटलिन के साथ आपको एंड्रॉइड ऐप डेवलपमेंट कैसे करते हैं उसके बारे में सिखाया जाएगा। तो आप in future as a Android app developer काम करना चाहते हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है एसक्यूएल के बारे में। आपको तो पता ही है एज ए डाटाबेस एसक्यूएल कितना फेमस है, क्योंकि एसक्यूएल का जो क्वेरी लैंग्वेज है वो बहुत इजी है, आपको याद रखने में भी बहुत आसान होता है। तो एज ए डाटाबेस आप एसक्यूएल के बारे में सीखना चाहते हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स के अंदर डाटाबेस एसक्यूएल डाटाबेसेस का हर एक ऑपरेशन के बारे में सिखाया जाएगा, कैसे हर एक कमांड लिखते हैं, कैसे डाटाबेस क्रिएट करते हैं, कैसे डाटाबेस ड्रॉप करते हैं, कैसे टेबल बनाते हैं, कैसे कैसे आप टेबल के अंदर डाटा पुट कर सकते हो, उसके बारे में हर एक कमांड के बारे में आपको सिखाया जाएगा। तो आपको बिल्कुल डरने का बात नहीं, आपको बिल्कुल बिगिनर लेवल से एसक्यूएल डाटाबेसेस के बारे में सिखाया जाएगा। तो एज ए डाटाबेस आप लाइफ में फास्ट डाटाबेस सीखना चाहते हो तो आप इस इस डाटा एसक्यूएल डाटाबेस को सीख सकते हो, क्योंकि लाइफ में फास्ट आपको एसक्यूएल डाटाबेस सीखना चाहिए, आपको कॉन्सेप्ट जनरेट करने के में बहुत आसान होगा। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से हो और आईटी बैकग्राउंड से हो तब आप इस कोर्स में जरूर एनरोल करना चाहिए, क्योंकि आपका सेमेस्टर एग्जाम फिफ्थ और सिक्स के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम करके एक सब्जेक्ट रहेगा। तो आपको इस कोर्स में जो जो सब्जेक्ट में कोर कॉन्सेप्ट होता है वो क्लियर करा जाएगा। आपको कोई कंप्यूटर साइंस और आईटी बैकग्राउंड में नहीं हो फिर भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में सीखना चाहते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे काम करते हैं, कैसे ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करते हैं, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में सीखना चाहते हो, तब आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स के अंदर Linux, Android and tiny OS के बारे में सिखाया जाएगा, कैसे लिनक्स, एंड्रॉइड, टीनी ओएस काम करते हैं उसके बारे में सिखाया जाएगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में सीखने के लिए आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है एनएफटी के बारे में। आप क्रिप्टो करेंसी एंड ब्लॉकचेन में इंटरेस्टेड हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको इस कोर्स के अंदर मेनली एनएफटी के बारे में सिखाया जाएगा, कैसे इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते हैं एंड ब्लॉकचेन एंड कैसे क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग काम करता है उसके बारे में सिखाया जाएगा। तो आप क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन और ट्रेडिंग में इंटरेस्टेड हो तो फाइनेंशियल बैकग्राउंड से हो तो आप तो आपको इस कोर्स में जरूर एनरोल करना चाहिए, क्योंकि आपको कॉमर्शियल कॉमर्स और फाइनेंशियल बैकग्राउंड से हो तो आपको इस कोर्स में एनरोल करने के बाद आपको जो एजुकेशन पर्पस है आपको बहुत आसान होगा आपका कॉन्सेप्ट जनरेट करने के लिए।
इन कोर्स का नहीं, सारा कोर्स का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली सारा कोर्स में फ्री इनरोल कर पाओगे। एंड आपको लाइव में जब टाइम मिलेगा तब कोर्स को कंप्लीट करके यूडेमी की तरफ से सर्टिफिकेट कर सकते हो। इसलिए हम बोलते हैं आपको जब भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिले तब भी सारा कोर्स में इनरोल कर लेना। आपको लाइव में जब टाइम मिलेगा तब कोर्स कंप्लीट करना क्या जरूरी है, अभी कंप्लीट करना है तो आप सारा कोर्स में अभी एनरोल कर लो, क्योंकि लिंक एक्सपायर हो सकता है, इसलिए इसलिए जब भी नोटिफिकेशन मिलेगा तब भी सारा कोर्स में एनरोल कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है वीडियो एडिटिंग के बारे में। अपना वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्ट है आपको और आप वीडियो एडिटिंग के बारे में सीखना चाहते हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको बेसिक जो वीडियो एडिटिंग होता है प्रीमियर प्रो ऐप के मदद से सिखाया जाएगा आपको वीडियो एडिटिंग के बारे में। तो आप वीडियो एडिटिंग के बारे में सीखना चाहते हो तो वो भी बेसिक से, तो आप इस कोर्स में आप एनरोल कर सकते हो। आपको 2.5 आवर्स के अंदर वीडियो एडिटिंग के बारे में बिल्कुल बिगिनर लेवल से सिखाया जाएगा। इस कोर्स का रेटिंग आपको दिखाई दे रहा है 4.3 रेटिंग है आउट ऑफ 5, बहुत अच्छा रेटिंग है। एंड ऑलरेडी 18,785 students इस कोर्स में एनरोल कर चुके हैं। तो आप भी वीडियो एडिटिंग के बारे में सीखना चाहते हो तो इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ब्लॉकचेन के बारे में। आपको एक कोर्स प्रोवाइड किए थे ब्लॉकचेन के ऊपर, ये भी ब्लॉकचेन के ऊपर कोर्स है। तो आपको ब्लॉकचेन में इंटरेस्ट हो तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। आपको सॉलिडिटी की मदद से आपको ब्लॉकचेन के बारे में सिखाया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में हम बात करेंगे वो है न्यूरल नेटवर्क के बारे में। आप कंप्यूटर साइंस से बैकग्राउंड से हो, आईटी बैकग्राउंड और किसी भी बैकग्राउंड से हो, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी और न्यूरल नेटवर्क के बारे में सीखना चाहते हो तब आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। कैसे रोबोट काम करता है, कैसे उसका ब्रेन जो न्यूरल नेटवर्क होता है, मेनली रोबोट का जो ब्रेन हम डेवलपमेंट करते हैं उसमें न्यूरल नेटवर्क का इस्तेमाल होता है। तो न्यूरल नेटवर्क कैसे जनरेट करते हैं, कैसे न्यूरॉन काम करता है इन रोबोट, तो वो सब सीखने के लिए आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। इस कोर्स के अंदर आपको Python and R programming language के मदद से कैसे न्यूरल नेटवर्क काम करता है उसके बारे में सिखाया जाएगा। आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे 11 आवर्स डिमांडेड वीडियो है, मतलब आपको बहुत टाइम लेके बहुत अच्छा तरीके से सिखाया जाएगा, बहुत टाइम लेके आपको हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आपको टेंसर फ्लो के बारे में बताया जाएगा, कैसे टेंसर फ्लो का भी यूज कर सकते हो एंड कीरा को यूज कर सकते हो, उसके बारे में सिखाया जाएगा। इस कोर्स का रेटिंग दिखाई दे रहा है 4.5 रेटिंग है एंड ऑलरेडी 1,50,861 students कोर्स में एनरोल कर चुके हैं। बहुत बहुत सारे इस कोर्स में एनरोल कर चुके हैं एंड इस कोर्स का बहुत बहुत सारा डिमांडेड है इस कोर्स का। तो आपको नेक्स्ट टाइम का भी इस कोर्स को आपको फ्रीली प्रोवाइड करेंगे, पता नहीं, अभी इस कोर्स में एनरोल कर लो क्योंकि कूपन एक्सपायर हो सकता है। जल्दी जल्दी आप एनरोल कर सक कर लो इस कोर्स में। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स के बारे में बात करेंगे वो है ई कॉमर्स के बारे में। यही है लास्ट 15 वाला कोर्स। तो आप ई कॉमर्स में इंटरेस्टेड हो, कैसे ई कॉमर्स में आप अपना अकाउंट क्रिएट करके बिजनेस डेवलपमेंट कर सकते हो, कैसे आप माल शिफ्ट करते हो, आप कैसे सप्लाई चेन काम करता है उसके बारे में सीखने के लिए आप इस कोर्स में कर सकते हो। इस कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपको सप्लाई चेन के बारे में कैसे बिजनेस डेवलपमेंट करते हैं, ई कॉमर्स में, वेबसाइट में कैसे अपना खुद का बिजनेस डेवलपमेंट कर सकते हो, कैसे कोई कोई पैकेज को आप पिक करते हो, ड्रॉप करते हो, मेन सप्लाई चेन के बारे में सिखाया जाएगा। तो इस कोर्स करने के बाद आपको सप्लाई चेन के बारे में बहुत ग्रिप हो जाएगा। आप अमेजन और फ्लिपकार्ट में as a supply chain main main developer हिसाब आप काम कर सकते हो सप्लाई चेन टीम में। तो आप सप्लाई चेन टीम के ऊपर काम करने के लिए इस कोर्स में भी एनरोल कर सकते हो। यही था यूडेमी का टॉप 15 डिमांडेड प्रीमियम कोर्स जो आपको इस चैनल के माध्यम से फ्रीली प्रोवाइड किया जा रहा है। इसके बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कौन सा प्लेटफॉर्म का कौन सा कोर्स आपको फ्रीली चाहिए, नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। क्योंकि इस चैनल पे हम हर रोज यूडेमी, ईडीएक्स, coursera, एनपीटीएल और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म का free courses and job related video post करते हैं। तो करियर रिलेटेड कोई भी डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना, नेक्स्ट वीडियो पे वो आपका कमेंट सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। Thank you guys for watching this video, keep learning and keep watching.